नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच इस समय एक जबरदस्त युद्ध छिड़ा हुआ है और इस युद्ध को आज होने को आए हैं नौ दिन। लेकिन आर्मेनिया ने नौवें दिन एक ऐसा कारनामा कर दिखाया है कि इस युद्ध की दिशा और दशा दोनों पलट दी है। साथ ही इस युद्ध के जबरदस्त तरीके से और ज्यादा तेज भड़कने के पूरे पूरे अब आसार जग गए हैं, क्योंकि अब अब तक युद्धों में इस्तेमाल हो रही थे टैंक्स, इसके अलावा आर्टिलरीज और जवानों की राइफलें, लेकिन अब इसमें एंट्री हो गई है खतरनाक मिसाइलों की। और ये शुरुआत करी है आर्मेनिया ने, वो भी अजरबैजान के दूसरे सबसे बड़े शहर पर, वहां के जो रिहायशी इलाके हैं वहां पर मिसाइलें दाग कर। तो क्या हुआ है मैं आपको सारी चीजें डिटेल से बताने वाला हूं, मेरे साथ आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि नौ दिन इस युद्ध को हो चुके हैं, लेकिन पहले एक या दो दिन की बात करें तो आर्मेनिया काफी आगे चल रहा था अजरबैजान से, लेकिन फिर दो दिन के बाद अजरबैजान को सपोर्ट मिलना शुरू हो गया जबरदस्त तरीके से, वो भी तुर्की से, पाकिस्तान से, इसके अलावा सीरिया के जो आतंकी है वहां से। तो यानी कि उसे ग्लोबल सपोर्ट एक तरीके से मिलने लगा। और वहीं डिप्लोमेटिक तौर पर भी ओआईसी, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि जो सभी मुस्लिम देशों का करीबन छप्पन देश इसमें आते हैं, उनका जो संगठन है वो भी डिप्लोमेटिक तौर पर सपोर्ट देने लगा अजरबैजान को, जिसकी वजह से एक मोरल सपोर्ट मिला और सेना के तौर पर भी काफी मजबूत हो चुका था अजरबैजान, जिसकी वजह से उसने पीछे धकेलना शुरू कर दिया आर्मेनिया को। और ये लगभग चला आठ दिनों तक। और इन आठ दिनों के अंदर अजरबैजान ने जो काराबाख रीजन है, जो डिस्प्यूटेड रीजन है, जो अभी फिलहाल आर्मेनिया के कंट्रोल में है, वहां के कुछ गांवों पर भी कब्जा कर लिया और अजरबैजान की सेना तेजी से आगे बढ़ रही थी। तो ऐसे में आर्मेनिया को एक तो सपोर्ट नहीं मिल रहा था, खास करके रशिया से। हालांकि रशिया हथियार तो अभी प्रोवाइड करा रहा है आर्मेनिया को, लेकिन उतना तगड़ा ग्लोबल सपोर्ट नहीं मिल पा रहा जितना कि अजरबैजान को सपोर्ट है। जबकि अजरबैजान यहाँ पर आक्रामक है और जो आर्मेनिया है वो डिफेंसिव है। सबसे स्टार्टिंग तो अजरबैजान ने की, लेकिन फिर भी उसे सपोर्ट मिल रहा था। तो ऐसे में क्या करे कि वो अपने आप को बचाए, तो ऐसे में आर्मेनिया ने सबसे बड़ी चाल चल दी है, वो है मिसाइल। आर्मेनिया ने एक बड़ी मिसाइलें फायर की हैं, वो भी अजरबैजान का जो दूसरा सबसे बड़ा शहर है जिसे कहा जाता है गांजा। जी हाँ, गांजा में, जहाँ गांजा नहीं है ये गांजा है, वहां पर मिसाइलें फायर करी हैं, रिहायशी इलाकों में मिसाइलें गिरी हैं। और इसको लेकर जो अजरबैजान के प्रधानमंत्री हैं खुद उन्होंने ट्वीट की है नुकसान की जो भरपाई मैं आपकी स्क्रीन पर भी दिखा रहा हूँ, जहां जहां पर मिसाइलें गिरी हैं वहां की जो फोटो फोटो इन्हें खुद प्रधानमंत्री अजरबैजान के उन्होंने पोस्ट भी किया है। लेकिन अब आपको मैं थोड़ा सा ट्विस्ट बता देता हूं। ट्विस्ट ये है कि जो आर्मेनिया के पीएम है वो तो इसे डिनाई कर रहे हैं, वहीं जो काराबाख के राष्ट्रपति हैं, जी हाँ, नागोर्नो जो काराबाख है जिसको लेकर लड़ाई है सारी, वहां के भी राष्ट्रपति होते हैं, कंट्रोल उसका रहता है आर्मेनिया के पास, लेकिन उसे ऑटोनोमस राज्य घोषित करके रखा है।
वहाँ के जो राष्ट्रपति हैं, उन्होंने कहा है कि जी हाँ, हमने सैनिकों को आदेश दिया था कि आप मिसाइली हमला कीजिए अजरबैजान पर। जी हाँ, जिसकी वजह से साफ होता है कि हाँ हमला हुआ है और ये एक तरीके से सही बात है अजरबैजान की कि उस पर एक जोरदार अटैक हुआ है और उसके बहुत सारे नागरिक हैं वो भी हताहत हुए हैं इस हमले में। और इस मिसाइली हमले के बाद आर्मेनिया थोड़ा सा फ्रंट फुट पर आ गया है युद्ध में, क्योंकि अभी तक वो पीछे धकेला जा रहा था, लेकिन इस हमले के बाद अजरबैजान वाकई में बहुत ज़्यादा चौंक गया है, क्योंकि उसे उम्मीद नहीं थी कि आर्मेनिया मिसाइलें तक दाग देगा। और अजरबैजान अब बहुत ज़्यादा चिंतित भी है, क्योंकि उसके जो समर्थित देश हैं और खुद अजरबैजान मिसाइल टेक्नोलॉजी के मामले में इतना बेहतर नहीं माने जाते हैं। खास करके अगर मैं बात, बात करूं तो तुर्की की ले लीजिए, तुर्की के पास कोई खास मिसाइलें है ही नहीं, वहीं खुद अजरबैजान के पास भी नहीं है। लेकिन यहाँ पर आर्मेनिया के पास बहुत अच्छी मिसाइलें हैं, क्योंकि उसका एक तो सपोर्ट करता है हमेशा से रशिया, और रशिया उसे समय समय पर बेहतर हथियार भी प्रोवाइड कराता है। यानी कि मिसाइली अगर युद्ध होता है तो आर्मेनिया भारी पड़ेगा, इसलिए अजरबैजान चिंतित है। लेकिन इस समय पूरी दुनिया भी चिंतित है, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि अगर आर्मेनिया मिसाइल दागेगा तो अजरबैजान भी हाथ पर हाथ धरे बैठेगा, वो भी कुछ ना कुछ ऐसा करेगा कि इससे युद्ध और तेजी से भड़केगा। यानी कि जैसे जैसे इस युद्ध में नए नए हथियारों की एंट्री हो रही है, ये युद्ध और भी ज़्यादा भयानक होता जा रहा है। और अब तक सैकड़ों लोगों की मौतों की खबर है और सैकड़ों लोगों के जो जवान हैं वो भी इसमें हताहत हो चुके हैं और हथियार तो इसमें डिस्ट्रॉय एक दूसरे के देश कर ही रहे हैं। और इस युद्ध से जुड़ी मैं हर डिटेल आपके साथ साझा करता रहूंगा, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही इस Video को शेयर करना भी मत भूलिएगा। Thank you for watching video.